यदि आपको डॉक्टर ने बोला है कि आपको एंडोमेट्रियोसिस है तो बिल्कुल चिंता मत कीजिए, उसका भी इलाज संभव है। ऐसा नहीं है कि एंडोमेट्रियोसिस कोई लाइलाज बीमारी है। तो मैं doctor Sushila Saini, gynaecologist and obstetrician, आज आपको एंडोमेट्रियोसिस को कैसे हैंडल किया जाए, कैसे मैनेज किया जाए और उसके दर्द को कैसे कम किया जा सकता है, इसी बारे में इस पूरे वीडियो में बताने जा रही हूँ। तो सबसे पहले बात करेंगे कि एंडोमेट्रियोसिस के बारे में। तो एंडोमेट्रियोसिस क्या होता है, कैसे पता चलेगा, ये हमने हमारे एक पहले वीडियो में बताया है, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगा। तो आप वहां जाकर एंडोमेट्रियोसिस के बारे में पूरी जानकारी हासिल कर सकती हैं। और यदि अब आपको डायग्नोसिस दिया गया है डॉक्टर ने कि आपको एंडोमेट्रियोसिस है, तो अब आप काफ़ी हद तक आपको टेंशन है कि अब इसको कैसे मैनेज किया जाए। तो सबसे इम्पॉर्टेंट है कि यदि किसी को भी कोई भी बीमारी यदि डायग्नोस होती है तो उसके लिए दुखी होने की ज़रूरत नहीं है। आज का समय ऐसा है कि जब हर बीमारी का इलाज संभव है, ऐसी कोई बीमारी नहीं है जो कि लाइलाज होती है। हाँ, डेफिनेटली किसी का इलाज लंबा चलता है, किसी का शॉर्ट होता है, किसी के लिए सर्जरी बताई जाती है। तो आपके लिए जो बेस्ट पॉसिबल ऑप्शन होगा वही आपको बताया जाएगा और आपको डॉक्टर की सलाह पर पूरा विश्वास करना चाहिए, जिससे कि आप अच्छे से अपना ट्रीटमेंट करवा पाएँ, क्योंकि विश्वास के बिना कभी भी इलाज नहीं हो सकता। दूसरी बात समझने की ये है कि यदि आपको एंडोमेट्रियोसिस डायग्नोस हुआ है तो डेफिनेटली एक लॉन्ग लास्टिंग बीमारी है। ऐसा नहीं है कि परमानेंटली एक साथ ठीक हो जाएगी और बहुत जल्दी ठीक हो जाएगी। इसलिए हमें थोड़ा सा स्ट्रॉन्ग बनना पड़ेगा, मजबूत बनना पड़ेगा और अपनी बीमारी की ट्रीटमेंट का चैलेंज हमें एक्सेप्ट करना पड़ेगा। सभी महिलाओं को पेन ज़रूर होता है, ऐसी कोई महिला नहीं है कि जिसको महीनों के टाइम पे दर्द नहीं होता होगा। दर्द होता है, लेकिन किसी को बहुत कम होता है, किसी को थोड़ा ज़्यादा होता है। और एंडोमेट्रियोसिस जिनको होता है उनको काफ़ी ज़्यादा पेन होता है, ये हम भली भांति जानते हैं, बहुत अच्छे से इस बारे में अवेयर हैं। इसलिए हमारी कोशिश हमेशा ये रहती है कि हम दर्द को कम करने के लिए आपकी हेल्प कर सकें। तो यदि आपको इतना दर्द है कि आप मेडिसिन से अगर ठीक हो रहा है तो डेफिनेटली बिल्कुल झिझके नहीं मेडिसिन लेने में। हमारे दिमाग में कई बार ये सवाल होता है कि मेडिसिन लेने से बहुत ज़्यादा साइड इफ़ेक्ट होंगे, बट आप विश्वास कीजिए कि मेडिसिन लेने का इतना साइड इफ़ेक्ट नहीं है जितना कि बीमारी को सहन करने का या बीमारी को आगे बढ़ जाने के कारण जो साइड इफ़ेक्ट होने वाले हैं, उनसे अच्छा है कि आप समय पर जो डॉक्टर ने आपको मेडिसिन दी है उसको ले लीजिए, ताकि बीमारी आगे ना बढ़े, उस बीमारी के साइड इफ़ेक्ट आपको ना मिले और आगे जाकर कोई कॉम्प्लिकेटेड सर्जरी ना करानी पड़े। इसलिए जैसे ही आपको डॉक्टर कोई मेडिसिन प्रिस्क्राइब करते हैं उसको टाइम पर लीजिए, जैसे सलाह दी जाती है उसको वैसे ही फॉलो कीजिए ताकि बीमारी को कंट्रोल किया जा सके। दूसरी सलाह ये रहती है, यदि आपको हल्का फुल्का पेन है तो आप होम रेमेडीज़ यूज़ कर सकती हैं, जैसे कि गर्म पानी की बॉटल से आप थोड़ा सा सिकाव कर सकती हैं, थोड़ा अपने आप को रिलैक्स रख सकती हैं। जब भी आपके महीने आते हैं आप अपने आप को थोड़ा लाइट रख सकती हैं, यानी कि काम का बर्डन थोड़ा कम कर सकती हैं। हाउस के अंदर, घर के अंदर आप होम हेल्प ले सकती हैं, अपने परिवारजनों की सहायता ले सकती हैं या कोई वर्क हेल्प भी ले सकती है। इस तरीके से आप अपने आप को थोड़ा फ्री रखेंगी तो डेफिनेटली आप आराम कर पाएंगी और दर्द से थोड़ा सा आप रिलैक्स हो पाएंगी। तीसरा, यदि आप पीरियड्स अवॉइड कर सकती हैं तो डेफिनेटली डॉक्टर की सलाह को भी मानना चाहिए, क्योंकि एंडोमेट्रियोसिस के जड़ में महीने हैं, यानी कि महीने की ब्लीडिंग है। यदि किसी भी कारणवश या किसी भी तरीके से हम अगर महीने की ब्लीडिंग को बंद कर देते हैं तो डेफिनेटली हमारी बहुत बड़ी विक्ट्री होती है और एंडोमेट्रियोसिस का यही एक ट्रीटमेंट है जो सक्सेसफुल होता है। इसलिए यदि आपको अभी प्रेगनेंसी नहीं चाहिए, यानी कि आप अभी इंटरवल पीरियड में हैं, प्रेगनेंसी आपने प्लान नहीं की है, तो बहुत सारे ऐसे तरीके हैं जिससे कि महीने नहीं आएंगे। जनरली महिलाओं को एक मिथ होता है दिमाग में कि महीने हर महीने आने चाहिए, हर महीने ब्लीडिंग होनी चाहिए, नहीं तो मोटापा बढ़ जाएगा, उसके साइड इफ़ेक्ट हो जाएंगे, कोई कैंसर बन जाएगा, कोई गांठ बन जाएगी। ये सब बहुत मिथ है, इनको बिल्कुल दिमाग से निकाल दीजिए और कोशिश कीजिए कि आपके महीने कम से कम आए। उसके लिए डॉक्टर आपको कई सारे तरीके बताती है, जिसमें कि आपको ओरल कॉन्ट्रासेप्टिव पिल्स आती है जो इक्कीस दिन की गोलियां होती है, वो एक्सटेंडेड यूज़ के लिए ली जाती हैं। प्रोजेस्ट्रॉन की गोलियाँ आती हैं, प्रोजेस्ट्रॉन की जो गोलियाँ आती हैं उनको लगातार लिया जाता है, जिससे कि आपके पीरियड धीरे धीरे कम हो जाएं। तीसरा, इसके इंजेक्शन्स भी आते हैं जो महीने के महीने लगते हैं, जिससे कि पीरियड कम होते हैं और हार्मोन चेंजेस कम हो जाते हैं, जिससे कि एंडोमेट्रियोसिस ना बढ़े। चौथा, एक इंट्रायूटेराइन डिवाइस होती है जिसको कि बच्चेदानी के अंदर फिट कर दिया जाता है और वो हल्की मात्रा में, बहुत थोड़ी मात्रा में दवाई रिलीज़ करती रहती है। ये डिवाइस पाँच साल के लिए वैलिड होती है और तीन से छः महीने में इसका इफेक्ट एस्टेब्लिश हो जाता है और धीरे धीरे एमेनोरिया यानी कि महीने आना बंद हो जाता है। और ये बिल्कुल लोकली इफेक्ट करती है, इसका कोई साइड इफेक्ट नहीं होता, बहुत इफेक्टिव है और पाँच साल तक काम करती है। यदि आप इसको अपनाती हैं तो ये मिरेकल होगा, क्योंकि इससे महीने बंद हो जाएंगे, इसका कोई साइड इफेक्ट भी नहीं होगा और आपकी बीमारी आगे प्रोग्रेस करना भी बंद हो जाएगी। और यदि आपके महीने नहीं आते हैं तो डेफिनेटली आपके पीरियड्स के जो पेन है वो भी काफ़ी हद तक ख़त्म हो जाएगा, क्योंकि यदि पीरियड्स ही नहीं आएंगे तो पेन भी नहीं होगा। बट फिर भी मैं कहूँगी ये बात पूरी तरीके से सच नहीं, मैं आगे आपको वीडियो में बताती हूँ कि, कि एंडोमेट्रियोसिस का पेन सिर्फ महीनों तक ही सीमित नहीं है। हो सकता है कि महीने के दिनों के अलावा भी आपको पेन रहता हो, बट डेफिनेटली इंट्रायूट्राइन डिवाइस जो हम यूज़ कर रहे हैं उससे काफ़ी हद तक आपको फ़ायदा हो सकता है। तो हमारा पूरा जो कंसंट्रेशन या फोकस होता है वो इसी तरीके से होता है कि महीने आना बंद हो जाएं या कम हो जाएं, जिसको दवाइयों से अचीव किया जा सकता है, इंजेक्शन्स लिए जा सकते हैं या इंट्रायूटेराइन डिवाइस यानी बच्चेदानी के अंदर डिवाइस फिट की जा सकती है। और एक लास्ट ऑप्शन जो हम सबको बताते हैं, फाइनल ट्रीटमेंट, कि यदि आपकी एज हो चुकी है और अब आपको फैमिली कंप्लीट हो चुकी है और अब आपको बच्चों की रिक्वायरमेंट नहीं है, तो उसमें हम यूट्रस और ओवरीज दोनों निकाल देते हैं, जिससे कि हार्मोन्स बनना भी बंद हो जाते हैं और यूट्रस भी बाहर आ जाता है, जिससे कि बीमारी जड़ से ख़त्म हो जाती है। लेकिन ये सबको नहीं बताया जाता, ये केवल लास्ट के स्टेजेस में बताया जाता है, आफ्टर फोर्टीज़ के बाद में जब आपकी फैमिली पूरी हो जाती है।
उसके बाद ही ये ट्रीटमेंट बताया जाता है। उससे पहले तक जितने भी ट्रीटमेंट होते हैं सारे कंजर्वेटिव होते हैं। हमारी भी कोशिश रहती है कि यूट्रस को जल्दी से ना निकालना पड़े, उसके अलावा जो ट्रीटमेंट अवेलेबल है आप उन्हीं पे फोकस कीजिए। कई बार ये भी अवधारणा रहती है या मिथ रहता है दिमाग में कि जो हमने डिवाइस अंदर डाली है वो कॉपर टी के जैसी होती है और उसी की तरह ये कई बार अंदर चढ़ जाएगी या और कुछ हो जाएगा। तो ये मिथ अपने दिमाग से निकाल दीजिए। इसको आप आराम से लगवा सकती हैं और इसके एज सच कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं होते हैं। हाँ, डेफिनेटली कॉपर टी जैसी हो सकती है, लेकिन उसका काम बिल्कुल अलग है, इसका काम बिल्कुल अलग है और एक मेडिसिनल डिवाइस है जिससे कि इसको यूज़ किया जाता है और सेफली यूज़ किया जा सकता है। और बहुत से gynecologist भी इसको यूज़ करती हैं और वो सिर्फ इसलिए यूज़ करती हैं कि महीने नहीं आने से वो अपने काम पर अच्छे से फोकस कर पाती है, इमरजेंसीज अच्छे से हैंडल कर पाती है, आप लोगों को ज़्यादा अच्छे से ट्रीटमेंट दे पाती हैं। इसलिए इस डिवाइस में कोई बुराई नहीं है, आप आराम से इसे यूज़ कर सकती हैं। और जो भी हम इंजेक्शन या दवाइयाँ खाते हैं, हाँ डेफिनेटली उनके थोड़े साइड इफ़ेक्ट हो सकते हैं, बट इस डिवाइस के कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है और इससे पेन काफ़ी हद तक ख़त्म हो जाता है। अब यदि आपके महीने आना बंद हो जाते हैं और उसके बाद में भी आपको दर्द बना रहता है तो आपको अपनी डिटेल सोनोग्राफी करवा लेनी चाहिए, क्योंकि कई बार हो सकता है कि ओवरीज के अंदर चॉकलेट सिस्ट हो, यूट्रस के अंदर कोई एडिनोमायोमा यानी गांठ बन गई है, या कुछ आंतों के अंदर नोड्यूल बन गया है, जो कि ना तो किसी डिवाइस से ठीक होगा ना ही किसी दवाई से ठीक होगा। ऐसी स्थिति में हमें दूरबीन का ऑपरेशन करना ही पड़ता है और जो भी बीमारी है उसको जड़ से हटाना ही पड़ता है। यानी यदि गांठ है तो उसको निकालना पड़ेगा, सिस्ट है तो उसको भी निकालना पड़ेगा, आंतों के अंदर कोई नोड्यूल बन गया है तो उसे भी हटाना पड़ता है और कई बार आंतों का जो हिस्सा इन्वॉल्व है उसे काट कर हटाना पड़ता है ताकि आपको एक पेन फ्री लाइफ हम दे सकें। तो ये सर्जरी का लेवल है जो बीमारी के लेवल के हिसाब से डिसाइड किया जाता है। तो उसके लिए भी घबराए नहीं, सही डॉक्टर को चुनें, सही तरीके से बीमारी का इवैल्यूएशन कराएं, बिल्कुल सही सटीक डायग्नोसिस बनवाएं और फिर उसके बाद में अपना इलाज प्लान कराएं, क्योंकि यदि डायग्नोसिस सही नहीं होगा तो इलाज भी सही नहीं हो सकता, क्योंकि जब तक बीमारी पता नहीं चलेगी तो उसका ट्रीटमेंट प्लान भी सही नहीं हो सकता। तो ये घबराएं नहीं बिल्कुल भी कि यदि एंडोमेट्रियोसिस है तो अब इसका कोई इलाज संभव नहीं है। इलाज है, ज़रूरी है आपको अपने सिम्टम्स के बारे में अवेयर होने का, अपनी बीमारी के बारे में अवेयरनेस लाने का, उसको समझने का और फिर उसका सही डॉक्टर से इलाज लेने का। आपसे फिर मिलेंगे एक नए वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक नमस्कार।